देखिए, कांग्रेसियों का माथा खराब हो चुका है। आज देश से उनको जनता ने उखाड़ कर फेंक दिया है। जनता उनकी बात को विश्वास भी नहीं करती, क्योंकि पूरे आज़ादी के बाद उन्होंने शासनकाल किया। गरीब किसान नौजवान का बजट है, चाहे प्रधानमंत्री आवास के माध्यम से गरीबों को पक्का छत हो, गरीब दीदियों को लखपति बनाने की योजना हो, तो इस तरह से काफ़ी अच्छी बजट है और इस बजट का जितना भी सराहना किया जाए वो कम है। और इसी कारण से तो लोगों को राहत दी जाती है कि उनको मुफ्त में चावल देना, पक्का आवास बनाना, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के हित में काम करना, जनता किसानों के हित में काम करना। कांग्रेस के नेता एक बार मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो उनके पास अरबों खरबों की संपत्ति हो जाती है। बाकी भारतीय जनता पार्टी के बड़े से बड़े पद में ओहदा में रहने के बाद उनके पास पाँच साल में एक भी संपत्ति नहीं बढ़ता।
केंद्र का बजट आ चुका है। केंद्र के बजट में ये बोला गया है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास। गरीबों के लिए बहुत सारी चीज की गई है, बहुत सारी योजना की गई है। दो करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाने की योजना है और इसके अलावा तीन करोड़ से ज़्यादा प्रधानमंत्री आवास बनाने की भी योजना है। तो कुल मिलाकर भारतीय जनता पार्टी के लोग ये कह रहे हैं कि गरीबों के लिए बजट है, महंगाई कम होने वाला बजट है। हमारे साथ कैबिनेट मंत्री Lakhanlal Dewangan यहाँ पर मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। इस बजट को आप किस रूप में देखते हैं और सबसे अच्छी चीज इस बजट में क्या नजर आ रही है?
देखिए, जो भी बजट में माननीय सीतारमण जी ने, वित्त मंत्री जी ने आज बजट पेश किया है, उसका हम भरपूर समर्थन करते हैं, उनको धन्यवाद देते हैं। और गरीब किसान नौजवान का बजट है, चाहे प्रधानमंत्री आवास के माध्यम से गरीबों को पक्का छत हो, गरीब दीदियों को लखपति बनाने की योजना हो, तो इस तरह से काफ़ी अच्छी बजट है और इस बजट का जितना भी सराहना किया जाए वो कम है। पूरे देशवासियों के हित में है और इससे देश हमारा और विकसित होगा, आगे बढ़ेगा। आर्थिक मामला हो, गरीबों को उत्थान की मामला हो, हर क्षेत्र में इस बजट के माध्यम से आगे बढ़ेगा। और माननीय प्रधानमंत्री जी हमेशा गरीबों को चिंता किया है, लोगों नीचे तबके के लोगों का चिंता किया है, उनको उत्थान के लिए काम किया है ताकि उनका जीवन स्तर आगे बढ़ सके। इसके लिए हमेशा माननीय प्रधानमंत्री जी ने काम किया है।
महंगाई कम नहीं हो रही है, कांग्रेसियों का कहना है कि बजट लाते हैं महंगाई कम नहीं हो रही है, गरीबों को राहत देने की बात करते हैं, महंगाई कम नहीं हो रही है। इसको लेकर इस बजट में कुछ प्रावधान दिख रहा है?
देखिए, महंगाई माननीय प्रधानमंत्री जी के नियंत्रण में कम हुआ है और महंगाई बढ़ी नहीं है और हर क्षेत्र में महंगाई को ऐसे रुके इसके लिए उनके द्वारा प्रयास किया जाता है। और इसी कारण से तो लोगों को राहत दी जाती है कि उनको मुफ्त में चावल देना, पक्का आवास बनाना, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के हित में काम करना, जनता किसानों के हित में काम करना, ये सारी प्रधानमंत्री जी ने राहत पहुंचाने का काम करते हैं।
आप लोग इस बजट की तारीफ कर रहे हैं, आप कर रहे हैं गरीब किसान और युवाओं का ये बजट है, मगर कांग्रेसियों का कहना है कि ये छल है, झूठ का पुलिंदा है।
देखिए, कांग्रेसियों का माथा खराब हो चुका है। आज देश से उनको जनता ने उखाड़ कर फेंक दिया है। जनता उनकी बात को विश्वास भी नहीं करती, क्योंकि पूरे आज़ादी के बाद उन्होंने शासनकाल किया और क्या गरीबी मिटाए उन्होंने। हमेशा कहा कांग्रेस गरीबों के साथ, बाकी गरीबों को साथ नहीं था, गरीबों को लूटने का काम किया, अपने तिजोरी भरने का काम किया। आज कांग्रेसियों नेताओं के पास अरबों खरबों की संपत्ति है, ये कहाँ से आया है? बाकी आज हमारे भारतीय जनता पार्टी के बड़े से बड़े नेताओं हैं, उनके पास राजनीतिक दृष्टि से कोई संपत्ति नहीं है। आज प्रधानमंत्री जी के पास कोई संपत्ति नहीं है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के पास कोई संपत्ति नहीं है। बाकी कांग्रेस के नेता एक बार मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो उनके पास अरबों खरबों की संपत्ति हो जाती है। बाकी भारतीय जनता पार्टी के बड़े से बड़े पद में ओहदा में रहने के बाद उनके पास पाँच साल में एक भी संपत्ति नहीं बढ़ता। ये देश की जनता समझ चुकी है और इसी कारण से कांग्रेस की जन, कांग्रेस को जनता ने उखाड़ कर फेंक दिया है।
तो आपने सुना ये Lakhanlal Dewangan थे, इनका कहना है कि कांग्रेस जो है, जो भ्रष्टाचार में लिप्त थी, कभी उन्होंने गरीबी हटाने की बात कही थी मगर गरीबी नहीं हटाया, गरीबी और बढ़ती गई। ये कांग्रेसी है और वो अब इस मोदी जी के बजट पर जो प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहे हैं वो उनका माथा खराब हो गया है, दिमाग खराब हो गया, इस तरह की बात उन्होंने कही है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मोदी जी का जो बजट है वो गरीब, किसान और युवाओं का ये बजट है और सबका साथ सबका विकास सबके प्रयास के साथ इस बजट को लाया गया है। और साथ ही साथ ये जो बजट है वो निश्चित रूप से आने वाले दिनों में आर्थिक जो स्थिति है देश की उसको मजबूत करेगा, गरीब महंगाई को कम करने की कोशिश में एक पहला कदम भी माना जा रहा है। कैमरामैन लखन शर्मा के साथ राजेश मिश्रा, IBC24 Raipur.
आपका भी लखन नाम है
नहीं, नहीं।
शर्मा।
कैबिनेट मंत्री Lakhanlal Dewangan ने कैबिनेट मंत्री Lakhanlal Dewangan ने मोदी जी के इस बजट को गरीब, किसान और युवाओं का बजट कहा है और उन्होंने कहा कि ये जो बजट पेश किया गया है उससे निश्चित रूप से गरीबों का उत्थान होगा, गरीबी की रेखा जो गरीबी रेखा से जो बहुत सारे लोग हैं वो ऊपर उठेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि देश की आर्थिक स्थिति में इससे सुधार होगा। और कांग्रेस ने जो प्रतिक्रिया व्यक्त की है, उन्होंने कहा है कि कांग्रेसियों का जो कहना है कि ये बजट झूठ का पुलिंदा है और लोगों के साथ छल है, तो उनका कहना है कि जिस तरह से कांग्रेसियों का जनाधार कम हो रहा है, लगातार हार रही है, उससे उनका माथा खराब हो चुका है और इस तरह के वो बयानबाजी वो कर रहे हैं। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने सुझाव हमको देना ना भूलें और मुझे और मेरे कैमरामैन लखन शर्मा को दे इजाज़त। नमस्कार।